हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं कुरकुरी रस भरी जलेबी और ये बनकर 10 मिनट में तैयार हो जाएगा। चार घंटे बाद भी ये Crispy बना रहेगा। तो आज मैं आपको पूरा डिटेल में ये रेसिपी बताऊंगी टिप्स और ट्रिक के साथ, ताकि आप फर्स्ट टाइम भी बना रहे हैं तब भी आपका जलेबी एकदम परफेक्ट बनेगा। और साथ ही जलेबी खाने का एक अनोखा तरीका, चाहे जितना भी जलेबी आप खा लें आपका पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। halwai जैसे kurkuri jalebi बनाने के लिए इसका जो मेजरमेंट हमें लेना है बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। तो इसके लिए कोई भी आप कटोरी ले लें या मेजरिंग कप लें। यहाँ छोटी कटोरी ली हूँ जो आधे कप के बराबर है। अब मैं चाशनी बना रही हूँ। इसी कटोरी से डेढ़ कटोरी शक्कर डाला है मैंने और एक कटोरी पानी, साथ ही थोड़ा सा इलायची पाउडर या इलायची कूट कर डालें। और यहाँ पर फूड कलर डाल रही हूँ, करीब दो से तीन चुटकी है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसके बिना भी आप बना सकते हैं। अब इसे हम पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। जब इसमें उबाल आ जाएगा और जो शक्कर है वो बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे लेमन जूस। लेमन जूस डालने से इसमें क्रिस्टलाइज नहीं होता है शक्कर और बहुत अच्छा फ्रेशनेस रहता है चाशनी में। थोड़ी देर पकाएंगे हम लो फ्लेम पर। इसकी जो चाशनी होती है ना, इसमें कोई थ्रेड नहीं होता है और जब आप इस तरह से चेक करेंगे उंगली पर लगा कर तो एकदम बिल्कुल स्टिकी होगा, चिपचिपा सा, लेकिन इसमें कोई तार नहीं बन रहा होगा। यानी ये चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। गैस को बंद कर दें और ढक कर हम इसे साइड में रख देंगे। इसके बाद हमें बैटर तैयार करना है। तो इसके लिए भी मैंने सेम कटोरी का इस्तेमाल किया है। तो इसी कटोरी से एक कटोरी मैदा लेना है और एक छोटा चम्मच हम इसमें देसी घी डालेंगे। halwai jaisa jalebi में कलर लाने के लिए थोड़ा सा फूड कलर डाला है, दो चुटकी ऑरेंज कलर है ये, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। फिर इसमें हम आधा छोटा चम्मच इनो डालेंगे। इसमें बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं डालना है। Instant jalebi आप बना रहे हैं तो इस तरह से इनो का इस्तेमाल करें और इसे डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, जैसे मोयन मिक्स किया जाता है। आप चाहें तो हाथों का इस्तेमाल करें या फिर इस तरह से हैंड विस्कर है तो उसका इस्तेमाल करें। अब अच्छी तरह से इसे मिला लें। फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका अच्छा सा बैटर तैयार करना है। अच्छी तरह से इसे मिलाते रहिए, इसमें गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी आप डालेंगे तो अच्छी तरह से मिल जाएगा, गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। ये देखिए अभी अच्छी तरह से मिल गया है, लेकिन इसमें कोई भी गुठली नहीं है। इसमें मैंने थोड़ा सा और पानी डालकर इसे मिला लिया और इसे हम अच्छी तरह से फेंटेंगे। करीब एक से डेढ़ मिनट तक लगातार चलाकर फेंट लीजिए। इससे इसका जो बैटर है एकदम स्टिकी बन जाएगा। इस तरह से देखिए कैसे एकदम स्टिकी सा बना है, ये स्मूथ बैटर तैयार हुआ है।
और जिस मेज़रमेंट से हम बना रहे हैं जलेबी ना, इससे 10-12 जलेबी बनेगी। तो देखिए सेम कटोरी का इस्तेमाल करके डेढ़ कटोरी शक्कर, एक कटोरी मैदा और सवा कटोरी पानी गया है इसमें। एक आध चम्मच पानी ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन उसका बैटर बिल्कुल इस तरह से होना चाहिए, ना तो बहुत पतला ना तो बहुत ज़्यादा थिक। एकदम परफेक्ट बैटर हमारा तैयार हुआ है। अब इसे साइड में रखेंगे और फटाफट जलेबी बनाएंगे। जलेबी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है देखिए पाइपिंग बैग, या फिर आप दूध का पैकेट इस्तेमाल कर सकते हैं या ऑयल का पैकेट, उससे भी बहुत आराम से बन जाता है। मैं यहाँ पर पाइपिंग बैग का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसके लिए आपको इस तरह से किसी बर्तन में ग्लास लीजिए और इस तरह से रख दीजिए और अब इसमें हम सारे बैटर को डाल देंगे। जितना आता है उतना हम डालेंगे और इसके बाद इसे अच्छी तरह से हम क्लोज़ करेंगे। तो सबसे पहले बैटर को नीचे कर दीजिए, सारा बैटर नीचे आ जाए और ऊपर जो खाली जगह है ना उसमें या तो रबर बैंड लगा लीजिए या फिर इस तरह से आप इसको बांध दीजिए, तो आपका बैटर बाहर नहीं आएगा, एकदम सेफ रहेगा। आपको जलेबी बनाना एकदम आसान भी हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमारा ये तैयार हो गया है पाइपिंग बैग। अब इसे हम साइड में रखेंगे और जब जलेबी बनाना होगा उस समय इसको कट करेंगे। इस तरह से आप पैन लीजिए, फ्लैट पैन, इसमें तेल डालकर अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। और जब जलेबी बनाने जा रहे हैं तो यहाँ पर पाइपिंग बैग को हम थोड़ा सा कट करेंगे। जितना मोटा आपको जलेबी बनाना है उसके हिसाब से कट कर लें। अब तेल का टेम्परेचर चेक करने के लिए थोड़ा सा इसमें बैटर डालेंगे। अगर बैटर तुरंत ऊपर आ जाता है तो परफेक्ट है। तो यहाँ पर बैटर तुरंत ऊपर नहीं आया तो थोड़ी देर गर्म करने के बाद अब मैं इसमें जलेबी बना रही हूँ। तो इस तरह से तीन से चार स्ट्रिंग आपको बनाने हैं और ये तुरंत ऊपर आ जाता है, फ्लोट करने लगेगा और इस तरह से आप दो से तीन जलेबी बना लें। तो यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ जो उसे ध्यान से सुनें। शुरुआत में टेम्परेचर हाई फ्लेम पर रहना चाहिए तेल का। उसके बाद गैस का फ्लेम लो करें और जलेबी को बनाना शुरू करें। इसके बाद फिर से फ्लेम को हाई करें और थोड़ी देर फ्राई करना है, कम से कम 20 से 30 सेकेंड। जलेबी को पलट लें। उसके बाद लो फ्लेम पर फिर से जलेबी को हम फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से अच्छी तरह से ये हल्का ब्राउन कलर हो जाएगा। इससे जलेबी कुरकुरी बनी रहती है लंबे समय तक। आप इस ट्रिक को ज़रूर से आजमाएं। जब भी आप जलेबी बनाएं तो देखिए आपकी जलेबी एकदम परफेक्ट बनेगी, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं रहेगी चाशनी में जाने के बाद। और तेल में निकालने के बाद हम इसे फटाफट चाशनी में डाल देंगे। जो हमारी चाशनी है बिल्कुल हल्का गर्म है। अब चाशनी में दो मिनट के लिए जलेबी छोड़ दें ताकि अच्छी तरह से चाशनी को पी सके। दूसरी तरफ मैं फटाफट दूसरा बैच जलेबी का बनाने जा रही हूँ और देखिए किस तरह से बढ़िया बन रहा है। तेल अच्छा गर्म है तो इसे लो फ्लेम पर ही मैं बना रही हूँ और थोड़ी देर हाई फ्लेम पर करके इसके बाद मैंने इसे पलट लिया है। उसके बाद लो फ्लेम पर इसे पकाया है।
अब दो मिनट के बाद ये Jalebi को मैं चाशनी से निकाल रही हूँ, क्योंकि दूसरा Jalebi भी है वो फ्राई होकर तैयार हो चुका है और Jalebi बनने में दो से ढाई मिनट का टाइम लगता है। इतने में चाशनी भी अच्छी तरह से Jalebi एब्जॉर्ब कर लेती है। तो एक एक करके इस तरह से Jalebi बनाते जाइए, चाशनी में डालते जाइए और उसके बाद दो मिनट बाद निकाल कर एक अलग से बर्तन में रख दें। लीजिए, ये Jalebi आपकी तैयार हो गई। कितना सुंदर सा कलर आया है और बहुत ही बढ़िया जूसी बना है। अंदर तक पूरा चाशनी भरी हुई है, ऊपर से बिल्कुल कुरकुरी है और चार घंटे बाद भी ये Jalebi बिल्कुल कुरकुरी बनी रहेगी, बिल्कुल भी सॉफ्ट या सॉगी नहीं होगी। वैसे तो Jalebi आप ऐसे ही गर्मा गर्म खा लीजिए या फिर दूध के साथ या फिर रबड़ी के साथ सर्व करिए, लेकिन जो सबसे फेवरेट मेरा तरीका होता है ना, वो दही के साथ Jalebi खाना होता है। लखनऊ के साइड में, यानी जो वेस्ट यूपी है ना, उधर आपको दही के साथ Jalebi सर्व की जाती है। दही आपको ताज़ी लेनी है और अच्छी तरह से फेंट लेनी है, दही थिक होनी चाहिए। और इसे Jalebi के साथ जब खाएंगे ना तो आप इसका टेस्ट कभी नहीं भूलेंगे। बहुत टेस्टी, बहुत अनोखा स्वाद लगता है। आप चाहें जितना भी Jalebi खा लें, पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। ज़रूर से ट्राई करें। तो आज की रेसिपी आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें, अपने फ्रेंड और फैमिली मेम्बर को भी ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे Subscribe कर लें। Thank you, bye bye.